ये क्वेश्चन GATE 2021 में पुट हुआ है। देखो इसमें क्या कह रहे हैं, हमारे पास फाइव स्टेज की पाइपलाइन है और स्टेज डिलेज हैं। हर एक स्टेज के डिले कितना है, 150, 120, 150, 160 एंड 140 नैनो सेकेंड्स, ठीक है। रजिस्टर्स का डिले है 5 नैनो सेकेंड और आपसे पूछ रहे हैं total time to execute 100 independent instructions, ठीक है। 100 इंडिपेंडेंट इंस्ट्रक्शंस को चलाने का कितना टोटल टाइम लगेगा वो हमें बताना है। इंडिपेंडेंट का मतलब आप समझ पा रहे होगे कोई डिपेंडेंसीज नहीं है, डिपेंडेंसीज नहीं है तो आप समझ पा रहे होगे एकदम डायरेक्ट सीधा फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये। आर्किटेक्चर में मैं आपको डिटेल में सारा कुछ बताऊंगा, बट स्टिल आप समझ पा रहे होगे बिल्कुल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, सिंपल फार्मूला लगाना और आपको आंसर निकालना था। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे अभी देखो मैक्सिमम डिले स्टेज कितनी है भाई, 160 नैनो सेकंड की मैक्सिमम स्टेज डिले है और रजिस्टर्स का डिले कितना है भाई, 5 नैनो सेकंड्स का है, तो टोटल 165 नैनो सेकंड्स का डिले आ जाएगा हर एक स्टेज का, हम ऐसा अज्यूम कर लेंगे। और फिर पहली जो भी इंस्ट्रक्शन होगी, पहली इंस्ट्रक्शन कितनी देर लगाएगी भाई, देखो हर एक स्टेज पे 165 नैनो सेकंड उसको बिता के जाना ही पड़ेंगे। टोटल पांच स्टेजेस थी तो 165 इंटू फाइव नैनो सेकेंड्स ये टाइमिंग होगा फॉर फर्स्ट इंस्ट्रक्शन, ठीक है। फर्स्ट इंस्ट्रक्शन इतनी देर लगाएगी और बाकी सारी इंस्ट्रक्शन आई थिंक आपको याद आ रहा होगा क्योंकि पाइपलाइनिंग है तो बाकी सारी इंस्ट्रक्शन 165 नैनो सेकंड में हमें मिलती चली जाएंगी। तो मतलब फर्स्ट इंस्ट्रक्शन इतनी देर में निकलेगी, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन फिर नेक्स्ट 165 सेकंड में, फिर नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन अगेन 165 नैनो सेकंड में एंड सो ऑन। तो टोटल बची कितनी है, देखो फर्स्ट इंस्ट्रक्शन हमने एग्जीक्यूट कर लिया है, 100 इंस्ट्रक्शंस थी तो टोटल अभी कितनी बच रही है, 99 इंस्ट्रक्शन बच रही हैं। और हर एक इंस्ट्रक्शन कितनी कितनी देर में बाहर निकलती जाएगी, 165 नैनो सेकंड्स में। तो बस इसको आप कैलकुलेट करके आंसर आराम से निकाल सकते थे, ठीक है। तो अगर आपको प्रूफ चाहिए कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि हर एक इंस्ट्रक्शन 165 में निकलेगी और पहली 165 इंटू फाइव नैनो सेकंड क्यों लगा रही है, ये कॉमन सेंस की बात है भाई। देखो मैं थोड़ा सा आपको आइडिया देने की कोशिश करता हूं। ये लो, जैसे stage one, stage two, stage three, stage four, stage five, ठीक है। तो फाइव स्टेजेस की हमारी पाइपलाइन है। तो फर्स्ट मैं यहाँ टाइमिंग लिखता हूँ, time one two three four five six and so on, ऐसे टाइमिंग चल रहा है यहाँ पे। वन मतलब ये स्टेज वन में जितना डिले है, हम मान लेते हैं कि यूनिट डिले है हर एक स्टेज का, ठीक है। हर एक स्टेज का यूनिट डिले मतलब एक एक सेकंड में या एक एक नैनो सेकंड में जो भी है स्टेजेस पे इंस्ट्रक्शन टाइम बिताती है, ठीक है। तो पहला जब सेकंड आएगा तो I one instruction यहाँ पे आएगी और अभी कुछ कर नहीं सकते। सेकंड टाइम जब आएगा तो I one हमारी स्टेज टू में चली जाएगी, बट यहाँ पे क्योंकि खाली होगी स्टेज वन तो मैं यहाँ पे आई टू को फेच कर सकता हूँ। तीसरा जब टाइम आएगा तो I one हमारी कहाँ चली जाएगी, स्टेज थ्री में, और आई टू कहाँ आ जाएगी, इधर, ये समझ रहे हो ना, इधर आ गई, और यहाँ पे स्टेज वन खाली होगी तो I three हम यहाँ पे फेच कर लेंगे। चौथी फोर्थ टाइम जब आएगा तो आई फोर इधर आ जाएगा, I three इधर, आई टू इधर और I one इधर, ठीक है। I think समझ पा रहे हो, सॉरी थ्री नहीं वन आएगा, हाँ जी, आई थिंक समझ पा रहे होगे। ये देखो वन ऐसे चल रही है, टू ऐसे चल रही है, थ्री ऐसे और फोर ऐसे चलेगी। अच्छा जी, फाइव टाइम आएगा तो इधर आई फाइव आ जाएगी, इधर आई फोर, इधर आई थ्री, आई टू और आई वन, ठीक है। जब सिक्स टाइम आएगा तो यहाँ पे आई सिक्स आएगी, यहाँ पे आई फाइव, आई फोर, आई थ्री और आई टू। तो आई वन हमारे पास एक किस्म से एग्जीक्यूट हो चुकी है और जब सिक्स टाइम आया है तो आई टू हमारी यहाँ बैठी है। तो आई थिंक समझ पा रहे होगे। आई टू देखो मैं ऐसे बोलता हूँ, देखो फिफ्थ टाइम पे आई वन हमारी कंप्लीट, जब फिफ्थ टाइम का एंड हो जाएगा, फिफ्थ टाइम खत्म होगा तो आई वन हमारी कंप्लीट। जब सिक्स टाइम आया तो आई टू हमारी कंप्लीट। तो देख पा रहे हो, तो शुरू के पांच सेकंड तक हमें या पांच नैनो सेकंड तक तो हमें कोई आउटपुट नहीं मिला था, मतलब कोई भी इंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुई थी। जब पांच शुरू के पांच टाइम बीत गए हैं तो हमारे पास आई वन मिल गई, और जब छह टाइम बीत चुके हैं तो आई टू मिल गई, और जब सेवन टाइम बीत जाएंगे तो आई थिंक आप समझ पा रहे होगे आई थ्री मिल जाएगी एंड सो ऑन। तो बाकी देख पा रहे हो सिर्फ पहली इंस्ट्रक्शन को पांच यूनिट ऑफ टाइम लगा है, बाकी हर एक इंस्ट्रक्शन सिर्फ एक एक सेकंड में या एक एक नैनो सेकंड में बाहर आती जा रही है। तो वही चीज मैंने यहाँ पे कही थी कि पहली इंस्ट्रक्शन को 165 सिक्सटी फाइव इंटू फाइव टोटल जो भी पांच स्टेजेस थी ना, तो 165 एक स्टेज का डिले हम मान रहे हैं, तो 165 इंटू फाइव नैनो सेकंड लगा पहली इंस्ट्रक्शन को। बाकी सारी की सारी इंस्ट्रक्शन कितनी बच गई थी 99, तो 99 इंटू वन सिक्सटी फाइव हमने कर दिया था। आई थिंक समझ में आ गया होगा। डिटेल सारी मैंने आपको आर्किटेक्चर में समझानी है, ये तो सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ और आपको सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूँ मैं, और कुछ नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो आई थिंक समझ में आ गया होगा। प्लीज इसको सॉल्व करके आंसर निकाल लेना, जो भी आंसर आएगा आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ओके, थैंक यू।